नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। आप सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाई व शुभकामनाएँ। राष्ट्रीय पर्व की शुरुआत विश्व प्रसिद्ध श्री महाकालेश्वर मंदिर से हुई। देश भर में सबसे पहले त्योहारों को महाकाल मंदिर में मनाए जाने की परंपरा है। सुबह तड़के चार बजे होने वाली भस्म आरती में भगवान के मस्तक पर तिरंगे से श्रृंगार किया गया। नंदी भी तीन रंगों के वस्त्र में दिखाई दिए। देश ने आज धूमधाम के साथ कर्तव्य पथ पर गणतंत्र दिवस का उत्सव मनाया। इस बार के मुख्य अतिथि मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी थे। इस साल मनाए गए गणतंत्र दिवस की दो खासियतें थी। पहले की इस परेड में प्रदर्शित किए गए सभी हथियार भारत में बने थे तो वहीं इस परेड की थीम नारी शक्ति थी। मेड इन इंडिया को ध्यान में रखते हुए इस बार राष्ट्रपति को दी जाने वाली 21 तोपों की सलामी भारत में बनी बैरल से दी गई। मध्य प्रदेश सरकार इस साल एक लाख लोगों को नौकरी देगी। इसकी घोषणा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने गुरुवार को चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर की। सीएम ने जबलपुर में राष्ट्रध्वज फहराया। राज्य स्तरीय समारोह भोपाल में हुआ। यहाँ राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने ध्वजारोहण किया। विधानसभा अध्यक्ष Girish Gautam ने रीवा ज़िले में ध्वजारोहण किया। प्रदेश के 29 जिला मुख्यालयों पर मंत्री और 20 जिलों में कलेक्टर ने तिरंगा फहराया। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह ने गुरुवार 26 जनवरी को भारत बायोटेक की नेजल कोविड वैक्सीन को लॉन्च किया। भारत बायोटेक की ओर से बनाई गई ये वैक्सीन सरकार को तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति डोज में उपलब्ध होगी, जबकि निजी अस्पतालों में इसकी कीमत आठ सौ रुपये होगी। भारत सरकार ने 23 दिसंबर को इस वैक्सीन की मंजूरी दी थी। चौहत्तरवें रिपब्लिक डे पर हरिद्वार में बाबा रामदेव ने कहा कि पाकिस्तान के जल्द ही चार टुकड़े होंगे। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान अलग देश बनेगा, पीओके और पंजाब का भारत में विलय होगा। आने वाले समय में भारत एक महाशक्ति के रूप में उभरेगा। शाहरुख खान की मूवी पठान के विरोध के बाद इंदौर में धर्म विशेष के खिलाफ बुधवार को नारेबाजी हुई। इसके बाद उपजे सांप्रदायिक विवाद में छत्रीपुरा पुलिस ने चार युवकों की पहचान कर उन्हें गुरुवार को हिरासत में ले लिया है। जबलपुर के डॉक्टर मुनीश्वर चंद्र डाबर को भारत सरकार ने पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया है। यह अवार्ड मिलने पर आज जबलपुर में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उन्हें सम्मानित किया। सतहत्तर वर्षीय डॉक्टर डाबर आज भी बीस रुपए की मामूली फीस पर मरीजों का इलाज करते हैं। डॉक्टर डाबर सेना में भी अपनी सेवाएँ दे चुके हैं। रीवा केंद्रीय जेल से पंद्रह कैदियों को गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में रिहा किया गया है। जेल अधीक्षक एस के उपाध्याय ने बताया कि अच्छे चाल चलन वाले बंदियों की सजा माफ करने का प्रस्ताव जेल मुख्यालय भोपाल से मांगा गया था। ऐसे में आजीवन कारावास से दंडित पंद्रह बंदियों की सूची भेजी गई, जिसे गणतंत्र दिवस के एक दिन पूर्व स्वीकार कर लिया गया।
मध्य प्रदेश के कई इलाकों में गुरुवार को भी बारिश का दौर जारी रहा। राजधानी भोपाल में शाम को जमकर बारिश हुई। इंदौर में सर्दी के तेवर काफ़ी तीखे रहे। कोहरे के साथ सुबह की शुरुआत हुई, इससे ज़बरदस्त ठिठुरन बनी हुई है। मौसम विभाग ने भोपाल, इंदौर, ग्वालियर समेत प्रदेश के 32 जिलों में बारिश का पूर्वानुमान जताया है। ग्वालियर चंबल के जिलों में गरज चमक के साथ तेज बारिश की संभावना है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।